केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं में से एक प्रधानमंत्री जनधन योजना के दस साल जो अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौबीस को पूरे हुए. पहली बार देश की बागडोर संभालने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को ऐतिहासिक लाल किले की प्राचीर से इस योजना की घोषणा की थी और इसे विधिवत अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार चौदह से पूरे देश में लागू किया गया. ये योजना कई उद्देश्यों के साथ शुरू की गई थी और इसका फायदा भी सरकार को मिला. दरअसल लोगों को भी इसका सीधा फायदा हुआ. जब कोरोना महामारी के दौरान लोगों तक सरकार को मदद पहुंचानी थी, पैसे पहुंचाने थे, तो इन्हीं खातों के जरिए सरकार ने वो रकम लोगों तक पहुंचाई बतौर सहायता. वहीं किसान सम्मान निधि हो या मनरेगा हो, नरेगा हो, इन सभी प्रोजेक्ट्स के जो पैसे लाभार्थियों को मिले वो इन्हीं अकाउंट्स में भेजे जाने लगे और जनधन अकाउंट्स की वजह से ये संभव हो पाया. दरअसल साल दो हज़ार चौदह में जब नरेंद्र मोदी की सरकार बनी तो सबसे पहले ये फैसला लिया गया कि कैसे सामान्य से सामान्य लोगों को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा जाए और सरकार इसके लिए आगे आई और प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत की, जिसके जरिए गरीब से गरीब लोगों का बैंक अकाउंट जीरो बैलेंस पर खुल पाया और इसके बाद डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर के जरिए सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स का भी लाभ सीधा बेनिफिशरीज को मिलने लगा. और प्रधानमंत्री जनधन योजना का जो मकसद देश के वंचित वर्गों, जिन तक की पहुंच बैंकों की हो या जो बैंक तक नहीं पहुंच पाते, उनको इनसे जोड़ना है. दरअसल इसके जरिए इन लोगों को सेविंग करने के लिए बैंक अकाउंट मिल सके, ये इसके पीछे की सोच थी. लोन की राह आसान हो, इसके लिए भी ये प्रयास अब कारगर साबित होता दिख रहा है. इंश्योरेंस, पेंशन की सुविधा भी सुनिश्चित हो, इसके लिए भी ये बैंक अकाउंट्स काफी कारगर साबित हुए. और इतना ही नहीं, इस योजना में सरकार की तरफ से जो अकाउंट्स खुलवाए गए, अकाउंट्स खुलवाने वालों की इतनी सहूलियत उन्हें मिली कि अब जीरो बैलेंस पर वो अपना अकाउंट बैंक में खुलवा सकते हैं और इसके लिए किसी पहचानकर्ता की भी आपको जरूरत नहीं है. सरकारी डेटा के मुताबिक अभी करीब बावन करोड़ उनतालीस लाख उनतालीस लाख के आसपास इसके बेनिफिशरीज हैं. और हालांकि जनधन अकाउंट्स में और सामान्य बैंक सेविंग अकाउंट में अंतर आपको साफ पता चल जाएगा. ऐसे में आपको ये भी बता दें कि जनधन अकाउंट में की गई जमा राशि पर ब्याज मिलता है. jan dhan yojana में एक लाख रुपए का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस और तीस हजार रुपए का लाइफ कवर भी मिलता है. जनधन अकाउंट में मिनिमम बैलेंस की कोई सीमा नहीं है. वहीं jan dhan yojana में लाभार्थी को दस हजार रुपए के ओवरड्राफ्ट की भी सुविधा अकाउंट में मिलती है.
अब इसके साथ ही jan dhan account खुलने के बाद लाभार्थी को रुपए डेबिट कार्ड भी दिया गया। और इतना ही नहीं, इसके साथ jan dhan account बैंक खाता जो पोस्ट ऑफिस में भी आप खुलवा सकते हैं और इसके लिए पैन कार्ड, आधार कार्ड होना ज़रूरी है। और इतना ही नहीं, इसके साथ ही jan dhan account को आप ऑनलाइन भी खुलवा सकते हैं, जो आने वाले भविष्य में, निकट भविष्य में आपके काम आ सकता है। और इस बारे में भी अगर आप कुछ कहना चाहते हैं, jan dhan yojana के बारे में अगर आप कुछ बताना चाहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय रख सकते हैं।